एवरीवन, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे मैनुअली तरीके से अपने Redmi Note 9 Pro Max device में MIUI version 12.5.2.0 update को कर सकते हैं इजीली। काफ़ी ढेर सारे यूजर्स को MIUI 12.5 update India में Redmi Note 9 Pro Max device के लिए रिलीज नहीं किया गया या फिर अपडेट देखने को नहीं मिला है। तो अगर आप लोगों को भी आपके Redmi Note 9 Pro Max device में MIUI 12.5 update देखने को नहीं मिला है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को इस तरह की वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बगल का बेल आइकन है उसे ऑल पर कर दीजिए ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले देखने को मिल सके। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों आपके Redmi Note 9 Pro Max device में मैनुअली तरीके से MIUI 12.5 update को फ्लैश करने के लिए आप लोगों को सिंपली मेरे Telegram channel technical Shivam ji पर आ जाना है। तो उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना, जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा OTA file और रिकवरी रोम फाइल, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। तो आप लोगों को सिंपली OTA file या फिर रिकवरी रोम फाइल को डाउनलोड कर लेना है। अगर आप OTA file को डाउनलोड करेंगे तो आपका जो डाउनलोडिंग साइज है वो कम देखने को मिलेगा। अगर आप लोग रिकवरी रोम फाइल को डाउनलोड करेंगे तो उसका जो साइज ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को किसी एक को डाउनलोड कर लेना है लिंक पर क्लिक करने के बाद में। उसके बाद में आप लोगों को सिंपली सेटिंग ओपन कर लेना है, जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर अबाउट फ़ोन में जाना है, मी वर्जन पर क्लिक कर देना और यहाँ पर आप लोगों को जो वर्जन देखने को मिलेगा 12.0.1.0 का देखने को मिलेगा। सिंपली आप लोगों को जो MIUI 12 का लोगो है यहाँ पर आप लोगों को लगातार 7 से 8 बार तक टैप करना, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं। उसके बाद में आप लोगों को एक पॉपअप देखने को मिलेगा, आप सभी लोग देख सकते हैं एडिशनल फीचर और ऑन। तो आप लोगों को सिंपली 3 डॉट पे क्लिक कर देना और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं चूज अपडेट पैकेज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आप लोगों को सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज में जाना है और आपने वह जो रिकवरी फाइल या फिर OTA file को डाउनलोड किया था उसे यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद में आप लोगों को ओके का जो बटन है यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है, जिससे आपके डिवाइस में जो अपडेट है मैनुअली तरीके से आपके Redmi Note 9 Pro Max device में फ्लैश हो जाएगा और आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपके डिवाइस में फ्लैश नहीं हो रहा है तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसका जो रिप्लाई है जरूर से करूंगा। सो गाइस उम्मीद है क्या वीडियो आपको पसंद होगी। वीडियो पसंद हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो लोग Redmi Note 9 Pro Max device को यूज करते हैं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।